नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का इस चین tänkerL पे दोस्तों आज लम बात करैंगे AIMS की दो सीधी भर्त वो की INFORMATION के बारे में इन दोनों भर्तियों के दोस्तों notification जाने हो चुके हैं और इंठ्स जारी हो चुके हैं और इन भर्तियों के लिए दूस्तों आप की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है इन भर्तियों के लिए दोस्तों अलड़ी अपलाई होना शुरू हो चुका है और इसमें इस चैनल को सबस्क्राइब कर लिजेगा और साथ में बेल आकन को भी जरूर प्रेस कर लिजेगा दोस्तों भर्तियों की पूरी इन्फोर्मेशन समझने के लिए वीडियो के अंतक बने रहेगा इस वीडियो में दोस्तों आपको सारी इन्फोर्मेशन दी जाएगी कि आज की वर्तियों में किस किस पोस की वर्ति है क्या क्वालफिकेशन चाहिए और इन भर्तियों के कि तो तो गाइज आगे बाढ़ेंगे जसल बटा दोस्तो आज आज सम बात करेंगे की दो भरतियों के बारे में पहली विटियों कि बारे में पहली बर्तिया हौली मेंलेerd आपको 31000 रुप हैacağनि की इसमें कोई लिमिन पर नहीं ठीक है दोस्तों कि बात तो इसमें categories wise fees है 531 रूपर से लिके 880 रूपर फीज का payment आपको दोस्तो online mode से करना है selection process की बात करें तो इस भरती में आपका test interview के basis पे दोस्तो selection किया जाएगा apply mode की बात करें तो इस भरती के लिए आपको online mode से apply करना है आज की date से इस भरती के लिए दोस्तो apply होना शुरूव हो चुका है और इसकी closing date है दोस्तो last date है 23 अपरेल 2023 post की बात करें तो इसमें दोस्तो भरती हो रही है apthalmic technician की और इसके लिए qualification रखे गई है BSE in apthalmic techniques या इसके बराबर की आपके पास qualification होनी चाहिए location की बात करें तो इस भरती का location है Ames Delhi और यह भरती Basis के थ्रूप की जा रही है ठीका दोस्तो तो चले बात करते हैं Ames की दूसरी भरती के बारे में यानि की All India Institute of Medical Census की भरती नमबर दो के बारे में तो दोस्तो बरती नमर दो में सहली आपको एस पर government की rules की इसाब से दी जाएगी और इसमें age रिमिट है 18 साथ से 30 साल साते साथ आपको categories wise age relaxation भी दिया जाएगा और इसमें fees है categories wise 2400 रुपे से लिके 3000 रुपे फीज का payment आपको online mode से करना है basically जाता selection process की बात करें तो यह भरती इसमें आपका common eligibility test होगा और आपका CBT होगा 3 जून 2023 को इस भरती के लिए दोस्तों आपको online mode से apply करना है इस भरती के लिए already दोस्तों आज की डेट से apply होना शुरू हो चुगा दोस्तों और इसकी closing date है last date है पांस मही 2023 दोस्तों इसमें total 3055 3000 पर्समन वेकेंसी है और इसमें भरती हो रही है दोस्तों nursing officer की और इसके diploma in GNM यह BSC nursing यह BSC honors nursing ठीक है और इसके location है दोस्तों Ames Delhi और अधर बेरियस लोकेशन्स इन इंडिया तो गाइस यह था सो डेटेल आज की दो भरतियों का I hope दोस्तों की वीडियो आपको पसंद आई होगी दोस्तों इस दिया आप दूसरों का भला चाहते हैं तो इस वीडियो को अपने दोस्तों आज जानकारों के साथ भी जरूर सेयर कीजिएगा दोस्तों आप सभी को पस्तों कामना है थेंक यू सू मच